नमस्कार दोस्तों राधे राधे जैस्री कृष्णा राधिका रमन बिहारी चैनल में आपका श्वागत है आज मैं आपको उत्पन्ना एकादशी ब्रत का कथा और पारण और सुम मुहरत के बारे में बताने जा रही हूँ उत्पन्ना एकादशी की कथा इस परकार है श्री सूत जी बोले हे मुनियों विधी सहीत इस एकादसी महात्मे को भगवान स्री कृष्ण ने कहा भग्त जन ही इस ब्रत को प्रेम पुर्वक सुनते हैं और इस लोक में अनेकों सुखों को भोग कर अंत में विश्नुपद को प्राप्त करते हैं स्री सूत जी ने कहा हे परभो इस एकादसी ब्रत का महात्मय क्या है इस ब्रत को करने से क्या पुन्य मिलता है और उसकी विधी क्या है सो आप मुझसे कहिए ऐसा सुनकर स्री भगवान ने कहा है अरजून सबसे पहले हेमंत रिसु के मार्ग सिर्स महीने में क्रिस्न पच्च की एकादसी का ब्रत करना चाहिए दस्मी की साम को दातुन करनी चाहिए और रात को भोजन नहीं करना चाहिए एकादसी को सुबह संकल्प नियम के अनुसारे कार करना चाहिए अश्नान करने से पहले सरीर पर मिट्टी का लेपन लगाना चाहिए चंदन लगाने का मंत्र इस परकार है अस्व क्रांते रंथ क्रांते विश्नु क्रांते वसुंधरे उपतापी बराहेन क्रिश्नेन सताबाहुना मिर्तिके हर्मे पाप यन्मयया पुर्वक सचीतम त्वयाह तेन पापेन गच्छामी पर्मा गतीम अश्नान के बाद धूप दीप निवेद से भगवान का पूजन करना चाहिए रात को दीप दान करना चाहिए यह संग कर्म भक्ती पुर्वक करने चाहिए उस रात को नींद और इस्तरी पर संग को त्याग देना चाहिए एकादसी के दिन तथरातरी में भजन, सत्संग, आदी, सुभ कर्म करने चाहिए उस दिन सरधा पुर्वग ब्रहामनों को दचना देनी चाहिए और उनसे अपनी गलतियों की छमा मांगनी चाहिए धार्मिक जनों को सुक्र और कृष्ण पच की दोनों एकादसियों को एक साह समझना चाहिए उनमें भेद मानना उचित नहीं है उपर लिखी वीधी के अनुसार जो मनुसे एकादसी का ब्रत करते हैं उनको संखोदवार तीर्थ एवं दर्शन करने से जो पुन्य मिलता है वह एकादसी ब्रत के पुन्य के सुलहवे भाग के बराबर भी नहीं व्यती पात योग में संक्रांत्री में तथा चंद्र, सुर्य, ग्रहन में दान देने से और कुरुछेत्र में सनान करने से जो पुन्य प्राप्त होता है वही पुन्य मनुसे को एकादसी का ब्रत करने से प्राप्त होता है जो फल देव पात्थी ब्रहमनों को एक हजार गोदान करने से मिलता है उससे दस गुना अधिक पुन्य एकादसी का ब्रत करने से मिलता है दस स्रेष्ट ब्रहमनों को भोजन कराने से जो पुन्य मिलता है वह एकादसी के पुन्य के दस्वे भाग के बराबर होता है निर्जला ब्रत करने का आधा फल एक बार भोजन करने के बरावर होता है उपरोक्त कोई सा एक ब्रत जरूर करना चाहिए एकादसी का ब्रत करने पर ही यग दान तप आदी मिलते हैं अनेथा नहीं अता एकादसी को अवस ही ब्रत करना चाहिए इस ब्रत में संख से जल नहीं पीना चाहिए मचली सुवर तथा अन एकादसी के ब्रत में बरजित है एकादसी ब्रत का फल हजार यग्यों से भी अधिक है ऐसा सुनकर अर्जुन ने कहा हे भगवान आपने इस एकादसी के पुन्य को अनेक तिर्थों से स्रेष्ट तथा पवित्र क्यों बतलाया है सब आप विस्तार पुर्वक कहिए भगवान बोले हे अर्जुन सत्यूक में एक महा भ्यंकर देते हुआ था उसका नाम मूर था उस देत ने इंद्रादी देवताओं पर विजय प्राप्त कर उन्हें उसके अस्थान से गिरा दिया तब देवेंद्र ने महा देव जी से प्राथना की की है सीव संकर हम सब देवता मूर देत्यों के अत्याचारों से दुखित हो मिर्तु लोक में अपना जीवन बेहतित कर रहे हैं आने देवताओं की हालत का तो मैं वर्नन ही नहीं कर सकता आप किरपा कर इस महान दुख से छुटने का उपाय बताईए संकर जी बोले हे देवेंद्र आप विश्नु भगवान के पास जाईए इंद्र तथा अन देवता महादेव जी के बचनों को सुनकर छीर सागर गए जहां पर भगवान विश्नु सेश सहियां पर सयन कर रहे थे भगवान को सयन करते देखकर देवताओं सहीत्र इंद्र ने अस्तुती की हे देवताओं के देव आप अस्तूती करने योग हैं आपको बारंबार परनाम है हे देत्यों के सनहारत हे मधुसुधन आप हमारी रच्छा करें हे जगनात समस्त देव देत्यों से भैबित होकर हम आपकी सरन में आए हैं इस समय देत्यों ने हमें स्वर्ग से निकाल दिया है और हम सब देवता पिर्थवी पर विच्रन कर रहे हैं अता आप ही हमारी रच्छा कीजिये रच्छा कीजिये देवताओं के द्वारा करुणा पूर्ण वानी को सुनका स्री विश्नु भगवान बोले है देवताओं वह कौन सा देत्य है जिसने देवताओं को जित लिया है भगवान के उस अमरित रूपी वच्नु को सुनका रिं उसकी राजधानी इंद्रावती है उस इंद्रावती नगरी में वह मुर नामक देत्य निवास करता है जिससे अपने बल्क से समस्त्व विश्व को जीत लिया है और सब देवताओं को देव लोक से निकाल कर इंद्र अगनी यम बरून चंद्रमा सुर्य आदी लोक पास बना है वह स्वेम सुर्य बनकर पिर्थ्व को तापत है और स्वेम मेघ बनकर जल को जल की बरसा करता है तो आप इस बलसाली भ्यानक को मार कर देवताओं की रच्छा करें इंद्र के ऐसे वचन सुनकर सिरी बिश्नु भगवान बोले देवताओं मैं तुम्हारे सत्रूओं का सीध ही सनहार करूंगा अब आप उस चंद्रावती नगरी को जाईए इस परकार भगवान बिश्नु देवताओं के साथ चल दिये उस समय देत्य पति मूर अनेको देत्यों के साथ युद भूमी में गरज रहा था युद प्रारम होने पर असंख दानव अनेको अस्त्रों सस्त्रों को धारन कर देवताओं से युद करने लगे प्रंतु देवताओं देत्यों के आगे एक छन भी नठ हर सके तब भगवान बिश्नु भी युद भूमी में आ गये तब देत्यों ने भगवा इस युद में अनेको दानव सदेव के लिए सो गये प्रंतु देत्यों कराजा मूर भगवान के साथ निश्चल भाव से युद करता रहा भगवान विश्नु मूर को मारने के लिए जिन जिन सस्त्रों का प्रियोग करते वे सब उनके तेज से नश्ठों कर उस पर के लिए सहस्त्र वर्स तक युद करते रहे परंतु उस देत्यों को न जित सके अंत में विश्नु सांत होकर विश्राम करने की इच्छा से बद्रीकास्राम चले गए उस समय 38 कोस लंबी एक द्वार वाली हेम वती नाम की एक गुफा में सेयन करने की इच्छा से भगवान है अरजुन अता मैंने उस गुफा में सेयन किया वहदेत भी मेरे पीछे पीछे चला आया मुझको सेयन करता देखकर भागने को त्यार हो गिया वहदेत सोचने लगा कि यह मैं आज अपने चीर सत्रु को मार कर सदेव के लिए निसकंठक हो जाऊंगा उसी समय मेरी देश स एक अत्यंत सुंदर कन्या दिविवस्त रधारन करके उत्पन हुई और देते के सामने आकर युद करने लगी तब वह देत आश्चरिय के साथ सोचने लगा कि यह मेरी ऐसी बलवान कन्या कहां से उत्पन हुई वह देत उन कन्या से लगतार युद करता रहा कुछ समय वह देत महान क्रोध करके उससे बल यूद करने लगा मलू यूद करने लगा उस कन्या ने उसको धक्का मार कर मुर्चित कर दिया उठने पर उसका सीर काट लिया वह देत सीर कटते ही पिर्थवी पर गिर गिया और मिर्त्यू को प्राप्थ हुआ अन्य समस्त दाना भी ऐसा देखकर पताल लोग को चल गए जब भगवान विश्णू की निंद्रा तूटी तो उस देट को मरा देखकर अत्यंत अस्चर्य करने लगे और विचारने लगे इस देट को किसने मारा है तब कन्या भगवान से हाथ जोड़ कर बोली कि है भगवान यह देट आपको मारने को त्यार था तम मैंने आपके सरीर से उत्पन होकर उसका बद किया है कि इस पर भगवान बोले है कन्या तुने इसको मारा है तर मैं तेरे उपर अत्यंत परसन हूं तूने तीनों लोगों के देवताओं को सुखी किया है इसलिए तू अपनी इच्छा अनुसार बर्दान मां और मेरे ब्रत का आधा फल रात्री को मिले और उसका आधा फल एक समय भोजन करने वालों को मिले जो मनुस भक्ति पुर्वक मेरे ब्रत को करे वे निस्चा ही बिश्नु लोग को प्राप्त करे किरपा करके मुझे ऐसा ही बर्दान दीजे जो मनुस मेरे दीनी तथा रात्र को एक बार भोजन करे वे धन जदान से भर पूरु रहे इस पर वगवान विश्णू उस कान्या से बोले है ऐसा ही होगा अन्मेरे ऑर तेरे भक्त करें औरस प्रप्त करें घर लो गर लोक करें आज है कोवा है is लिए ते रे नाम भी आजसी हुआ जो मनुस्य तेरे दिन ब्रत करेंगे उनके समस्त पाप जड़ से नश्ट हो जाएंगे आंत में मोक्ती को प्राप्त करेंगे मेरे लिए अब तीज आठे नोमी और चोदस भी अधिक प्रिये है तेरा ब्रत का फल सब तिर्थ के फल से भी महान होगा यह मेरा कथन सत्य है ऐसा कहकर भगवान उसी अस्तान पर अंतर ध्यान होगा है एका दसी भगवान के उत्तम बचनों को सुन का परसन होई भगवान बो देता हूं और उन्हें मोच देता हूं उन मनुस्यों के बिगनों को मैं स्वैम ही नष्ट कर देता हूं है अरजूर यह मेरे तुम से एकादसी कुद्पती के बारे में बतलाया है एकादसी ब्रत समस्त पापों का नष्ट करने वाला है और सिद्धी को देने वाला है उत्त में यह कफल मिलता है उत्पन्ना एकादसी ब्रत का ब्रत कथा का शमापन यहां पर होता है नमस्कार राधे राधे जैस्री क्रिश्ना